Good morning friends. Friends, आज सेकेंड नवंबर है, तो चलिए सेकेंड नवंबर में जो Banking News है हमारे पास वो शुरू करते हैं। और जो लोग मेरा channel में नए हो प्लीज़ channel को subscribe कर लीजिए, लाइक कर लीजिए और दोस्तों जो बेल आइकन है उसको इनेबल करके रखिए। और मैं इंस्टाग्राम में भी हूँ, आप मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हो। और जाइए इंस्टाग्राम में और टाइप कीजिए Knowledge IQ TV और उसको फॉलो कर लीजिए। तो आइए आज का जो टॉपिक है वो हम एक एक करके शुरू करते हैं। दोस्तों आज का जो टॉपिक है वो है All India Bank Pensioners and Retirees Confederation का। इसमें साफ बोला गया है circular number 8021 date November 1 November 2021 for circulation among member of the governing council, state secretary, special invitees, advisor, affiliates and members. Dear comrades, request for extension of the time to deposit the premium of group medical insurance scheme for bank retirees for the year 21-22. इसमें बोला गया है दोस्तों, जो लोग अभी तक प्रीमियम नहीं दे पाए उन लोगों के लिए आप जो डेट एक्सटेंशन है उसको आप थोड़ा इंक्रीज कर दीजिए, क्योंकि जो लोग का मिस्टेक हो गए वो भी मेडिकल इंश्योरेंस का जो प्रीमियम है वो दे सके। और एक अच्छा निर्णय है दोस्तों All India Bank Retirees Confederation की तरफ से। और इसमें और एक चीज बताए गए हैं, जो extension of time for payment of annual premium for renewal of the group medical insurance policy for year 2021-2022। एक अच्छा निर्णय है All India Bank Pensioner Retirees Confederation के हिसाब से। और कल ही ये सर्कुलर, अ, दिया था IBA को, जो इंडियन बैंक एसोसिएशन है, क्योंकि इंडियन बैंक एसोसिएशन का ये मेडिकल इंश्योरेंस पॉलिसी है और इसको भेजा गया है दोस्तों the chairman of IBA Indian Bank Association Mumbai. उसके बाद दोस्तों आज जो सेकंड एक न्यूज आ रहे हैं बैंक एम्प्लॉइज के लिए, जो सेवेंथ पे कमीशन है, good news for the employees again, big increase in variable dearness allowance, how much salary will increase. तो इसको जानना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि जो सेवेंथ पे कमीशन है दोस्तों, आप तो जानते ही हो, पहले सेंट्रल गवर्नमेंट का जो एम्प्लॉइज है उनके ऊपर लागू होता है, उसके बाद बैंक एम्प्लॉइज के ऊपर लागू होता है। तो क्योंकि, उम, जो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो जो डिपार्टमेंट है, रेलवे, उसके बाद मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, उसके बाद एलआईसी सब कुछ में ये लागू होगा। उसके बाद जो बैंक एम्प्लॉयज़ है, बैंक एम्प्लॉयज़ के सैलरी के ऊपर भी सेवेंथ पे कमीशन लागू होगा और वो डियरनेस अलाउंस जो डीए बोलते हैं उसके ऊपर लागू होगा। तो एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है बैंक एम्प्लॉयज़ के सैलरी के हिसाब से। तो आशा करते हैं आज का जो वीडियो है आपको अच्छा लगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए और जो बेल आइकन है दोस्तों उसको इनेबल करके रखिए। Thank you so much. Next video में बहुत जल्दी आने वाले हैं और थैंक यू।